गुजरत में आज दूसरे वांतर चरंग के मदान के चंद घंटों पहले बनास काठा की दाता सीट से कॉंग्लिस प्रत्याशी व मजूदा विधायक ने भाजपा नेताओं पर हमले का आरोप लगाया अरक्षि दाता सीट से विधायक कांति खरारी ने कहा कि उन पर भाजपा प्रत्याशी लादू पारगी ने हमला किया खरारी ने समाचार एंजनसी को बताया कि मैं अपने मदाताओं के पाह जा रहा था तब ही भाजपा उम्मिद्वार लादू पारगी के साथ लालकृष्न बराड और उनके भाई वदन जी वअन्य ने हमला कर दिया हमलावर अपने साथ तर्वार वअन्य हत्यारों से लैस थे हरारी ने बताया हम अपने समर्थकों के साथ वाहन से बामोद्रा फोरवे से जा रहे थे तब ही भाजपार पत्याशी ने हमारा रास्ता रोक लिया उसके बाद हमने लोटने का फैसला किया इससे बीच और लोग आये और हमला कर दिया मैं अपने छेतर में जा रहा था क्योंकि वहां आजमत्दान है मैंने देखा कि वहां माहौल गर्म था इसलिए मैंने वहां से लोटने का फैसला किया जब लोट रहे थे तब भी कुछ कारों ने हमारा पीछा किया हमने सोचा कि हमें बचना चाहिए हम 10-15 किलोमेटर तक भागे दो घंटे तक जंगल में रुके रहे कॉंग्रिस प्रत्याशिव और माजुदा विदाय खरारी पर कतित हमले की कॉंग्रिस सांसत रहूल गांधी ने भी ट्वीट करने निंदा की है रहूल गांधी ने आरोप लगाया कि कॉंग्रिस के आदिवासी नेता और दाता विधान सभा उम्मेदवार की कांदे भाई खरारी पर भाजपा के गुंडों ने बेरहमी से हमला किया और खरारी लापता है गुज्रात कॉंग्रिस नेता जुगनेस मेवारी ने खरारी द्वारा चनाव आयो को लिखा गया पत्र साजा किया है इसमें खरारी ने उन पर हमली का आरोप लगाया है